नमस्कार दोस्तों मैं हिमानसू दिक्षित स्वाकत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल विथ हिमानसू नालेज में दोस्तों हम सभी स्मार्ट फोन का यूज तो करते हैं लेकिन अपने फोन की सिगोर्टी के प्रती उतना ज़यता ध्यान नहीं देते हैं उसकी तरफ उतना ध्यान नहीं जाता है तो इसलिए दोस्तों आज हम आप लोग के लिए एक बहुत थी यूनीक सिटिंग लेकर आये हैं कि एक सिटिंग करने से मातर आपका फोन कभी ना तो हैंग करेगा और नहीं आपके फोन में कभी जिन्दगी में कोई वाइरस आएगा तो इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लाश तक देखते रहिए चुकि आप लाश तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि आपको क्या करना है बहुत ही सिंपल सी सिटिंग है अकसर हम सभी लोग प्ले स्टोर में कोई आप डाउनलोड किया करते है और जायद आप लोग यह नहीं जानते होगी कि हमारे फोन में जो वाइरस आते है वो इन्ही एप्स के साथ जब हम कोई फाइल अपने फोन में डाउनलोड करते है तो उसी file के साथ हमारे phone में जो है virus आ जाते है तो friends ये virus आगे चलके हमारे phone के लिए बहुत बड़ी problem create कर देते हैं हमारा phone अजीब अजीब तरहे कि हरकते करने लगता है hang करने लगता है तो friends इन सारी समस्याओं पर आप जो है एक settings है आसानी से control पा सकते हैं आपको सिर्फ एक setting करनी है इसलिए आप लोग एक छोटा सा वीडियो लाश्ट तक देखते रहे है लेकिन friends उससे पहले आभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को इस लाल बटन को दबा कर subscribe कर लीजिए और चैनल सब्सक्राइब करने के बाद आप इस bell icon को जरूर प्रिस कर दीजिए जिससे की आने वाली नई वीडियो की uploading information आपको मिल जाए और आप से वो वीडियो मिस ना हो तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज की वीडियो Friends यह setting open करने के लिए सबसे पहले हमें अपना play store open कर लेना होगा तो हम अपना play store open कर लेते हैं और फिर play store में आप यह देख रहे हैं उपर यह आपको three dots दिखाई दे रही हैं तो हम इस three dots पर click कर देंगे फिर यहाँ पर आपको बहुत सारे option मिल जाएंगे यह आप देख सकते हैं account payment method फिर नीचे आपको यहाँ पर एक option आपको यह देख रहा है play protect तो इस play protect वाले option पर हमें click कर देना है simply तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा interface दिख जाएगा आप देख रहे हैं full screen turn off अब यहाँ पर आपके phone में depend करता है आपको यहाँ पर आपको उपर setting का option देख जा रहा है आप इस setting पर क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पर देखिए आपको आप से कुछ ऐसा interface खूलेगा फिर आपको यह देखिए आप लिखा scan device for security threats तो आपको इसे simply यहाँ से enable कर देना है आउन कर देना है तो यह देखिए दोन आप भी कोई app download करेंगे play store से तो अगर उस app में कोई भी किसी तरह का virus malware होगा तो आपका phone जो है तुरंट आपको indicate करेगा पहले तो google जो है उसको scan करेगा डाउनलोड करने से पहले फिर आपको तुरंट को indicate करेगा तुरंट बता देगा कि इस app में यह चीज है virus है malware है और व अगर आप जब अरदस्ति डाउनलोड करना चाहें तो वह अलग बात है तो फ्रेंट्स यह setting आप लोगों को अपने mobile में जरूर करनी चाहिए चुकि हम काफी पैसा खर्चा करके अपना एक smartphone purchase करते हैं लेकिन उसके सुरक्षा के प्रत इतना ध्यान नहीं देते हैं तो यह फोन में जिन्दिगी में कभी कोई वाइरस नहीं आने देगी इसलिए मैं आप लोगों को यह सलाह दूँगा कि आप लोग अपने फोन में जो हज़े setting जरूर करें और अपने फोन की life को हमेशा हमेशा के लिए सिकोर कर दें इससे ना तो आपका फोन कभी हैंग होगा और आपके फोन में कभी कोई वाइरस आएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही तक तक आप लोग हमारे चैनल को जिरूर सब्सक्राइब कर लेजिए और बहुत जल मिलते हैं एक नेक्ट वीडियो में एक बहुत सी यूनिक टाफिक के साथ तक तक के लिए जैहिन बंदे माक झाल, कि मुत आपकाशा बात।